जय हिंद दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं 20 बहुत ही महत्वपूर्ण सवालों के बारे में. यदि आप इन सवालों के जवाब जानते होंगे तो कमेंट बॉक्स में जरूर बताए. आपका पहला सवाल है, मनुष्य पहली बार चंद्रमा पर कब उतरा था? आपका ओप्षन है, A. 1960 में, B. 1979 में, C. 1970 में, D. 1975 में, आपका सही जवाब होगा. ओप्षन B. 1979 में, आपका दूसरा सवाल है, किस देश में दुनिया की सबसे चोड़ी सड़क है? आपका ओप्षन है, A. भारत में, B. अमेरिका में, C. इंडोनेशिया में, D. ब्राजील में, आपका सही जवाब होगा. ओप्षन B. ब्राजील में, आपका तीसरा सवाल है, अधिक्तम लंबाई वाली सड़क किस राज्य में है? आपका ओप्षन है, A. महराश्ट्रा में, B. पंजाब में, C. उत्तर प्रदेश, D. मध्यप्रदेश आपका सही जवाब होगा. ओप्षन A. महराश्ट्रा में, आपका चौथा सवाल है, अमेरिका किस देश का गुलाम रह चुका है? आपका ओप्षन है, A. ग्रेट ब्रिटेन का, B. जापान का, C. चीन का, D. रूस का आपका सही जवाब होगा. ओप्षन A. ग्रेट ब्रिटेन का आपका पाँच्वा सवाल है, अंग्रेजों का सर्वादिक विरोध किस ने किया था? आपका ओप्षन है, A. मुगलों ने, B. मराठों ने, C. राजपुतों ने, D. सिख्खों ने आपका सही जवाब होगा. ओप्षन A. मुगलों ने, ऐसे ही वीडियो रोजाना पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन को आउन कर दीजिए. आपका अगला सवाल है, प्यास का सबसे ज़्यादा उत्पादक वाला देश कौन सा है? आपका ओप्षन है, A. अमेरिका, B. भारत, C. चीन, D. जापान आपका सही जवाब होगा. ओप्षन B. भारत आपका अगला सवाल है, रानी लक्षमी बाई के घोड़े का क्या नाम था? आपका ओप्षन है, A. पवन, B. सारंगी, C. बादल, D. इनमें सब ही? आपका सही जवाब होगा. ओप्षन D. इनमें सब ही? आपका अगला सवाल है, सबसे पहले नोड़ बंदी किस देश में हुई थी? आपका ओप्षन है, A. भारत में, B. घना में, C. अमेरिका में, D. चीन में? आपका सही जवाब होगा. ओप्षन B. घना में आपका अगला सवाल है, किस देश के प्रधान मंत्री को शपत लेते ही फासी देने की सजादी गई थी? आपका ओप्षन है, A. पाकिस्तान देश के, B. श्रीलिंका देश के, C. रूस देश के, D. चीन देश के आपका सही जवाब होगा. ओप्षन A. पाकिस्तान देश के आपका अगला सवाल है, कौन सा विटामिन घाव भरने में मदद करता है? आपका ओप्षन है, A. विटामिन A. B. विटामिन B. C. विटामिन D. D. विटामिन K. आपका सही जवाब होगा. ओप्षन D. विटामिन K. ऐसे ही विडियो रोजाना पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन को आउन कर दीजिए. आपका अगला सवाल है, विश्व का सबसे पुराना खेल कौन सा है? आपका ओप्षन है, A. रिकेट का, B. फुटबाल का, C. पोलो का, D. लुडो का. आपका सही जवाब होगा. ओप्षन C. पोलो का. आपका अगला सवाल है, चान्द पर सबसे पहले पानी की खोज किस देश ने की थी? आपका ओप्षन है, A. अमेरिका ने, B. भारत ने, C. चीन ने, D. जापान ने. आपका सही जवाब होगा. ओप्षन B. भारत ने. आपका अगला सवाल है, किस देश में सफेद हाथी पाए जाते हैं? आपका ओप्षन है, A. भारत में, B. थाइलेंड में, C. रूस में, D. अमेरिका में. आपका सही जवाब होगा. ओप्षन B. थाइलेंड में. आपका अगला सवाल है, उंट का लगभग जीवन काल कितने वर्ष का होता है? आपका ओप्षन है, A. पच्चीस वर्ष, B. थीस वर्ष, C. बाइस वर्ष, D. बीस वर्ष. आपका सही जवाब होगा. ओप्षन B. थीस वर्ष. आपका अगला सवाल है, राष्ट्रिय खेल दिवस कब मनाया जाता है? आपका ओप्षन है, A. अठाइस अगस्त, B. उन्तीस अगस्त, C. तीस अगस्त, D. सताइस अगस्त. आपका सही जवाब होगा. ओप्षन B. उन्तीस अगस्त. आपका अगला सवाल है, इन्द्रध धनुष में कितने रंग होते हैं? आपका ओप्षन है, A. पाँच रंग, B. छेह रंग, C. सात रंग, D. आठ रंग. आपका सही जवाब होगा. ओप्षन C. सात रंग. आपका अगला सवाल है, भारत का सबसे प्रदूशत शहर कौन सा है? आपका ओप्षन है, A. महाराष्ट्रा, B. कानपुर, C. लखनव, D. दिल्ली. आपका सही जवाब होगा. ओप्षन D. दिल्ली. आपका अगला सवाल है, स्टेट बैंक ओफ इंडिया का पुराना नाम क्या था? आपका ओप्षन है, A. बैंक ओफ भारत, B. बैंक ओफ हिंदुस्तान, C. बैंक ओफ स्टेट, D. इनमें से कोई नहीं. आपका सही जवाब होगा. ओप्षन A. बैंक ओफ भारत. आपका अगला सवाल है, क्या खाने से कुट्ता मर जाता है? आपका ओप्षन है, A. दही, B. समोसा, C. चॉकलेट, D. सुव का मास. आपका सही जवाब होगा. ओप्षन C. चॉकलेट. अगया सवाल आपके लिए, आप सभी लोग इसका जवाब कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं. भारत का राश्ट्रिय खेल कौन सा है? आपका ओप्षन है, A. क्रिकेट, B. होकी, C. लुडो, D. फुटबॉल. आपका सही जवाब क्या होगा, कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं. तो साथियों वीडियो को यही समाप करते हैं. वीडियो को अंतक देखने के लिए आपको दिल से धन्यवाद. ऐसे ही नॉलेजबल वीडियो को देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन को आउन कर दीजिए. अगर आपको यह वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक कर दीजिए. हम आपके लिए ऐसे ही वीडियो ले आते रहेंगे तो मिलते हैं अगले वीडियो पर.